नमस्कार, आदाब नाजरीन, आप सभी का बेहद स्वागत है C I E T N C R T के लाइव फोन इन इंटरैक्टिव कार्यक्रम में। उर्दू का इस कार्यक्रम इस कार्यक्रम में हम लेकर आए हैं पांचवी कक्षा के सभी तलबा के लिए एक कहानी। हम लेकर आए हैं चैप्टर नंबर दो, नादान कछुआ। इस कहानी के बारे में बहुत सारी बातचीत होगी यहाँ पर। अगर आपके पास कोई सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ ऐसा है जो आपको समझ नहीं आया, तो आप हमसे ज़रूर जुड़िएगा। मैं हूं तन्वी खुराना और बताना चाहूँगी आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। नंबर है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ। अगर आप हमें ईमेल करना चाहें तो ईमेल आईडी होगा D T H dot class five at the rate C I E T dot N I C dot I N. इस वक्त आप हमें देख रहे हैं लाइव ई विद्या चैनल नंबर पाँच पर और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल्स पर भी, जो कि है N C E R T official और N C E R T P M E Vidya channel number पाँच। इन दोनों के ही अगर आप लाइव चैट बॉक्स में अपने सवाल लिखते हैं और हम तक पहुंचाते हैं तो हम उन्हें लेने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। अगर आप से कोई भी जानकारी छूट गई है तो टिकर के फॉर्म में आपकी स्क्रीन पर ये पूरी जानकारी पूरे कार्यक्रम के दौरान दोहराई जाएगी, तो आप उसे देख सकते हैं और आपसे कुछ भी छूटे ना, इसीलिए ये जानकारी आप तक पहुंच रही है। चलिए आपका आपका आपकी मुलाकात करवाएंगे हम आज के अपने मेहमान से। हमारे साथ है प्रोफेसर मोहम्मद मुअज़्ज़मुद्दीन। स्वागत है सर आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया। बच्चों, आपका भी इस्तकबाल है इस प्रोग्राम में।
जी सर हैं रिटायर्ड प्रोफेसर, भाषा शिक्षा विभाग एनसीईआरटी नई दिल्ली से। और चलिए इस बातचीत को शुरू करते हैं। सर से जानेंगे, सर ये जो हमारा आज का उन्वान है नादान कछुआ, ये कहानी है और किस प्रकार की कहानी है, क्या आप बताना चाहेंगे?
बिल्कुल ज़रूर बताएंगे। हाँ, बच्चों, आपने हो सकता है इस कहानी को आपने कहीं पढ़ा हो पहले भी या किसी से सुना हो। बहुत दिलचस्प कहानी है। और कछुआ तो आप जानते हैं कहाँ रहता है, यह भी मालूम है कि तालाब में रहता है, पानी में रहता है। लेकिन उस कछुआ लफ्ज़ से पहले एक लफ्ज़ और लगा हुआ है कि नादान। अब नादान क्यों लगा हुआ, हमें को ये यहाँ पर गौर करने की ज़रूरत है। ये जो सिफ़त लगाई गई, जो एडजेक्टिव उसके नाम के साथ लग गया है, तो क्या वाकई वो नादान है कछुआ या नादानी कर बैठा जो है नादान होता है, या नादानी वक्ती तौर पर कर बैठा, इसके बारे में हम जानना चाहेंगे। तो ज़ाहिर सी बात है कि अगर हम ज़िंदगी में होशियार न रहें, कहाँ हमें क्या काम करना है, कैसे करना है, तो जाने अनजाने बहुत सारी हमसे नादानियाँ हो जाती हैं, हमसे भी हो जानी हो जाती हैं। वो तो कछुआ है बहरहाल, जो बेज़बान जानवर है। लेकिन हमें इस कहानी से सबक मिलता है कि हमें बहुत सोच समझ कर जवाब देना चाहिए। कहाँ बोलना है वहाँ बोलना है, कि कहाँ नहीं बोलना है, इस पे हमें गौर। और कोई ज़रूरी नहीं कि हर एक बात का हम जवाब दें। कोई सवाल हो तो उसका कभी कभी कहते हैं कि हर सवाल पे ख़ामोश भी रहा जा सकता है कुछ सवालों पर।
तो आइए सबसे पहले हम ये देखिए कि नादान कछुआ में क्या बात कही गई है। ये हमारी इब्तदाई उर्दू पाँचवीं जमात के किताब का दूसरा सबक है, सबक नंबर दो है। इसका उन्वान है कि नादान कछुआ। जैसा कि मैंने बताया, कछुआ से पहले लफ्ज़ नादान लग गया है। नादान आमतौर पर उसको कहते हैं जो अक्लमंदी की बात ना करे, बगैर सोचे समझे काम करे, उसको हम नादान कहते हैं। तो अब आइए देखिए सबसे पहले कि इस कहानी को हम पढ़ते हैं, इसमें क्या ख़ास बात कही गई, कछुए को नादान क्यों कहा गया है, इस पर गौर करते हैं। तो आप इस कहानी को बहुत तवज्जो से सुनिए और गौर से सुनिए, और जहाँ लगता है कि आपको कोई चीज़ तलफ़्फ़ुज़ की नहीं क्लियर हो रहा तो आप सवाल कर सकते हैं। एक तालाब का पानी आईने की तरह साफ़ और शफ़्फ़ाफ़ था। वहाँ दो बगुले और एक कछुआ रहता था। तीनों में बेहद दोस्ती थी, एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते थे। अचानक उनकी दोस्ती को ज़माने की नज़र लग गई, यानी तालाब रोज़ बरोज़ खुश्क होने लगा, जिसकी वजह से बगुलों को परेशानी होने लगी, क्योंकि वो इसी तालाब के पानी से अपनी ग़िज़ा हासिल करते थे। जब उन्होंने देखा कि पानी के बगैर जीना मुहाल है तो मजबूरन इस तालाब को छोड़कर कहीं और जाने का इरादा किया। जाने से पहले बगुले गमगीन दिल और भीगी आँखों के साथ कछुए के पास आए और उससे रुखसत चाही। कछुआ भी उनकी जुदाई के ख़याल से रो पड़ा और बोला, तुम ये कैसी खबर सुना रहे हो? मैं तुम्हारे बगैर कैसे जी सकूँगा? तुम्हारी जुदाई मुझसे बर्दाश्त न होगी और मैं तो जीते जी मर जाऊँगा। बगुले ने कहा, हमारा दिल भी तुम्हारी जुदाई के ख़याल से बैठा जा रहा है। मजबूरी यह है कि पानी के बगैर हमारा जीना मुश्किल है, इस वजह से हमने परदेस जाने का इरादा कर लिया है। <clears throat> कछुआ बोला, दोस्तों, तुम जानते हो कि पानी की कमी मुझे तुमसे ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती है और मेरी भी गुज़र बसर पानी के बगैर नामुमकिन है। दोस्ती का तकाज़ा ये है कि मुझे भी अपने साथ ले चलो, मैं इस वीराने में तन्हा कहाँ रहूँगा। उन्होंने कहा, प्यारे दोस्त, तुम्हारी जुदाई हमारे लिए भी नाकाबिले बर्दाश्त होगी। हम जहाँ भी रहेंगे तुम्हारे बगैर खुश नहीं रह सकेंगे। हर वक्त याद तुम्हें याद करते रहेंगे, मगर क्या करें, हमारा दूर तक ज़मीन पर चलना और तुम्हारा हमारे साथ हवा में उड़ना दोनों नामुमकिन है। फिर हमारा तुम्हारा साथ कैसे हो सकता है? कछुआ बोला, इसकी कोई तदबीर सोचो, मेरे जहन में तो कोई बात नहीं आती। बगुलों ने कहा, इसकी एक तरकीब है, लेकिन शायद तुम नहीं कर पाओगे। कछुए ने कहा, यह कैसे मुमकिन है कि तुम मेरे लिए कोई तदबीर सोचो और मैं उस पर अमल न करूं? बगुले ने कहा, हम तुम्हें हवा में उठाकर उड़ा सकते हैं, शर्त यह है कि तुम किसी भी हालत में बात नहीं करोगे। हर शख्स जिसकी नज़र तुम हम पर पड़ेगी हमारे बारे में कुछ न कुछ ज़रूर कहेगा। तुम कैसे ही बात सुन को न सुनो और कैसे ही हरकत को न देखो, अपना मुंह बंद रखना और अच्छी बुरी कोई बात ज़बान से न निकालना। कछुआ बोला, तुम्हारा हुक्म सर आँखों पर, मैं रास्ते में बिल्कुल ना मैं रास्ते में बिल्कुल मुँह ना खोलूँगा। बगुले एक पतली और लंबी सी लकड़ी लाए। कछुए ने उसे दरमियान में मजबूती से अपने दांतों में <clears throat> पकड़ लिया। बगुले ने दोनों जानिब उस लकड़ी को अपनी अपनी चोंच में ले लिया। जब बुलंदी पर उड़ते हुए उनका गुज़र एक गाँव के ऊपर से हुआ तो लोग इस मंज़र को ताज्जुब से देखने लगे और चीखने लगे कि देखो देखो, बगुले को कैसे लिए जा रहे हैं, बगुले कछुए को कैसे लिए जा रहे हैं। सब तरह तरह के फ़िक्रे चुस्त करने लगे। कछुआ ये सब देखकर कुछ देर तक खामोश रहा। आखिर उससे रहा न गया, झल्ला कर बोला, जिनसे देखा नहीं जाता अपनी आँखें बंद कर ले। जैसे ही उसने मुँह खोला, ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा। बगुलों ने आवाज़ दी, दोस्तों का काम नसीहत करना है और नेक बख्तों का काम उस पर अमल करना। कहानी यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। इस कहानी को आपने पहले भी सुना होगा। और यहाँ पे देखिए कहानी का जो हमें सबक मिलता है, इससे बहुत अहम सबक मिलता है कि हम अपने बड़ों की बातों पर, के उनकी नसीहतों पे, अपने दोस्तों की नसीहतों पे सिर्फ जो है मजाक मजाक में न लें, बल्कि हमें जो उस पर अमल करना चाहिए और ये देखना चाहिए कि कहाँ अमल करने से कहाँ नुकसान हो सकता है, कहाँ हम जो है फ़ायदे में हो सकते हैं, इस पर ज़रूर गौर करना चाहिए।
जी।
क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि पानी की कमी की वजह से तालाब खुश्क हो रहा था और बगुले का तो वहाँ रहना मुमकिन नहीं था, बगुला तो कहीं और भी जगह चला जाता था। लेकिन दोस्ती तीनों में इतनी ज़्यादा थी कि जब बगुलों ने जाने का इरादा किया तो कछुए को यह बात नाकाबिले बर्दाश्त मालूम हुई। उसने कहा कि मैं आपकी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता, सह नहीं सकता, मुझे भी अपने साथ ले चलो। लेकिन सवाल यह है कि कछुआ तो वह उड़ नहीं सकता और बगुला जो है ज़मीन पर हमेशा रह नहीं सकता जो है।
रह नहीं सकता।
तो ये दोनों नामुआफ़िक सूरत हाल है, इसमें कैसे एक दूसरे का साथ दिया जाए, हमें यह भी देखना है कि हम बहुत सारे मसाइल में अपनी ज़िंदगी में ऐसे दो चार होते हैं जहाँ जो मुख्तलिफ़ और मुखालिफ सूरत हाल पेश आती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम मजबूरी की हालत में या मुश्किल हालात में एक दूसरे से अलग हो जाएं, अपने दोस्तों का साथ छोड़ दें और इस तरह। लेकिन दोनों ने एक तरकीब सोची बगुलों ने, और कछुए को अपने साथ ले जाने का इरादा कर लिया।
हम्म।
कछुआ भी राज़ी हो गया, लेकिन कछुए को चूँकि जो नसीहत की गई थी उस पर अमल नहीं किया और अमल न करने का नतीजा ये हुआ कि कछुआ ज़मीन पर धड़ाम से नीचे आ गया और बगुले उड़ते हुए चले गए। तो यहाँ सबसे अहम सबक जो मिलता है कि वो दोस्तों की बातों पर अमल करना, नसीहत पर अमल करना, बड़ों के बातों पर अमल करना। और सबसे अहम चीज़ ये है कि अगर हम अमल नहीं करते तो हमारा क्या नुकसान हो सकता है। और एक अहम बात यह भी है कि हमें कब बोलना है, कब नहीं बोलना है, किन बातों का जवाब देना है, किन बातों का जवाब नहीं देना है। कोई ज़रूरी नहीं कि आप हर एक की बात का जवाब दें। कुछ लोग आप पे फ़िक्रें भी कर सकते कसते हैं, तो मजाक भी उड़ा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो ऐसे लोग जो आपका मजाक उड़ा रहे हैं, जो फ़िक्रें चुस्त कर रहे हैं, आप पर कस रहे हैं, लान तान कर रहे हैं। तो ऐसे लोगों से ज़ाहिर सी बात है कतई ये बातचीत नहीं करनी चाहिए, उनकी बातों का जवाब नहीं देना चाहिए, उनसे उलझना नहीं चाहिए। अगर हम उनसे उलझते हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि नुकसान हमारा ही है। तो जैसा कि इस सबक से हमने देखा और मालूम किया।
जी सर, जैसे हमने यहाँ पर दोस्ती देखी है कछुए और बगुले की, तो क्या ऐसी सच में दोस्ती देखने को मिलती है?
मिल सकती है बहुत सारी चीज़ें। अगर आप देखें ख़ासतौर से जानवरों में ऐसी दोस्तियाँ बहुत देखने को मिलती है कि आपने देखा होगा कि अक्सर भैंस कहीं तालाब के किनारे है, बगुला उसकी पीठ पे है या कौवा के बगैर चलते रहते हैं, उसकी मदद भी करते हैं कुछ चीज़ें।
जी। हम्म।
तो और ख़ासतौर से जानवरों में बहुत हमें देखने को मिलता है और हम ये चाहते हैं कि इंसानों में भी ये दोस्ती कायम रहे। दोस्तों, दोस्ती का मतलब ये है कि सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए दोस्ती नहीं करना, बल्कि दुख दर्द में, हर मुसीबत में, हर मुश्किल में एक दूसरे का साथ देने का मतलब ही दोस्ती है। यानी ये नहीं कि अगर दोस्तों को हमने मुसीबत में देखा तो उससे अलग हो जाए, अपना पहलू बचा लें, दामन बचा लें। तो इस तरह ये देखते हैं कि ये कहानी बहुत अहम है, एक मामूली से कहानी है, लेकिन इससे सबक हमें बहुत बड़ा मिल रहा है।
बिल्कुल।
अब आइए देखते हैं कि ये एक कहानी है, पाँचवीं जमात की किताब में शामिल है और चूँकि उर्दू ज़बान की किताब है, किसी भी ज़बान को सीखने के लिए जो लैंग्वेज स्किल्स हैं, यानी सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, उन महारतों को हम किसी भी सबक के ज़रिए कैसे फ़रोग़ दे सकते हैं।
जी।
तो यहाँ इस किताब में बहुत सारी मशक़ें दी गई हैं, उन मशक़ों को भी आइए उन पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले तो यह कि उन मशक़ों को आगे बढ़ने से पहले हम ये देखें कि उस पर जो मुश्किल अल्फाज हैं उनको देख लें।
जी।
देखिए, शफ़ाफ, साफ़ और शफ़ाफ पानी, तो शफ़ाफ का मतलब ये होता है कि जिसको हम ट्रांसपेरेंट कहते हैं, जिसके आर पार हम देख सकें। यानी पानी होता है, अगर झील में आप देखें बहुत साफ़ पानी है किसी नदी का या दरिया का, और देखें तो उसके जो तह तक जो चीज़ नज़र आती है, कभी कभी उसमें एक मिट्टी है वो कंकड़ी भी नज़र आती है, सीप है तो वो भी नज़र आती है, कुछ भी ऐसा पानी ऊपर से जब नीचे तक आप देखें तो वो पानी शफ़ा शफ़ाफ कहलाता है, साफ़ और शफ़ाफ। अगर गदला पानी होगा, मिट्टी होगी तो उसमें ज़ाहिर सी बात है कि नज़र नहीं आएगा, कुछ भी नहीं, नीचे की तह नज़र नहीं आएगी। तो बगुले जहाँ रहता है तो कछुआ जहाँ रहता है तो वहाँ का पानी की क्या खूबी बयान की गई है, साफ़ और शफ़ाफ कहा गया है। इसी तरह एक लफ्ज़ इसमें आ जाए, मुहाल था, उन्हें वहाँ रुकना मुहाल था। मुहाल कहते हैं मुश्किल को। मीम पर हम पेश लगा कर इसको पढ़ेंगे तो मुहाल, अगर हम मीम पर ज़बर लगा दें तो ये महाल हो जाएगा, और महाल जो है महल की जमा हो जाती है, मकामात, मकानात, इस तरह जो है तो इसको हम मुहाल पढ़ें। कहाँ मुहाल पढ़ना है, कहाँ महाल पढ़ना है, ये हमें जो है उस इबारत का कंटेस्ट बताएगा हमें कि कैसे क्या करना है। इसी तरह एक लफ्ज़ आया देखिए, रुखसत चाहना, रुखसत होना, यानी कहीं जाने के लिए इजाज़त चाहना अपने दोस्तों से, वालिदैन से या कहीं से जो है। तो नेक बख्त कहते हैं, नेक तो आप जानते हैं, बख्त माने कहते हैं किस्मत को, खुश किस्मत आदमी, भला आदमी।
इसी तरह बर्दाश्त ना होना बहुत आम तौर पे हम बोलते हैं, यानी कोई चीज़ बर्दाश्त ना होना, सहा ना जाना, झल्लाना, गुस्से में आना। इसमें एक लफ्ज़ और आया है कि गमगीन, यानी उदास, रंजीदा जिसको कहते हैं, उदास कहते हैं, दुखी कहते हैं। इसी तरह और भी मुश्किल अल्फाज हैं, लेकिन हो सकता है उनके माने आपको मालूम हो तो उसको इसमें देखिए गौर करने की बात यही कही है, अगर कोई हमदर्द नसीहत करे तो उसे गौर से सुनना चाहिए और उस पर अमल करना चाहिए, किसी के बहकावे में नहीं आना चाहिए। कछुआ जो है बहकावे में आ गया, लोगों का शोरगुल देख सुनकर उनका जवाब देने की कोशिश की, इस तरह से उसने अपना नुकसान खुद कर लिया। इसी तरह देखिए हम बहुत सारे सवालात इसमें किए गए हैं कि सोचिए और बताइए। इन इन सवालों को हम कैसे देख सकते हैं कि बगुलों को अपना ठिकाना को छोड़ना पड़ा। तो ज़ाहिर सी बात है कि ये मतन में मौजूद है, सबक में मौजूद है, इस पर आप गौर करें कि बगुलों ने वहाँ से जाने का इरादा क्यों किया, यानी तालाब का पानी रोज़ बरोज़ कम होता जा रहा था, तालाब खुश्क होता जा रहा था, सूखता जा रहा था।
कम होता है।
इस वजह से बगुलों को चूँकि उस वहाँ से उनको अपनी ग़िज़ा हासिल नहीं कर सकते थे। आम तौर पे आपने देखा होगा दरिया के किनारे या समुद्र नदी के किनारे या तालाब में बगुले ऊपर उड़ते रहते हैं और जहाँ भी उन्हें कोई लगा कि कोई छोटी मछली नज़र आए तो फ़ौरन वो डुबकी लगाते हैं, मछली को पकड़ के लेके चले जाते हैं। तो वो उनकी ग़िज़ा है, उनका तरीका क्या है खाने पीने का जो है।
जी।
तो वहाँ कछुआ भी उसी तालाब में रहता था। तो बगुलों को अपना ठिकाना क्यों छोड़ना पड़ा, इस पर हमें इसका जवाब देने की ज़रूरत है। और बगुलों के रुखसत होने की बात सुनकर कछुए ने क्या कहा, इसका भी जो मतन में सबक में जवाब है, आप इस पर गौर कीजिए। बगुलों ने इसके रुखसत होने की बात सुनकर कछुए ने क्या कहा, कछुए ने यही कहा कि ज़ाहिर बात है कि मुझे भी अपने साथ ले चलो, मैं आपकी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता, कि आपके बगैर नहीं रह सकता।
मुझे भी अपने साथ ले चलो, मुझे भी अपने साथ ले चलो। जी।
चूँकि दोस्त दोस्ती के काम आता है, दोस्तों के काम आता है, वो उनके बगैर नहीं रह सकते, इतनी गहरी दोस्ती थी।
हम्म।
तो कछुए ने कहा कि भाई आप जहाँ भी रहें, जैसे भी रहें, लेकिन मुझे भी अपने साथ लेके चलिए। जो
सर एक चीज़ हम आपसे जानना चाहेंगे, जब हम बगुले की बात करते हैं जो पानी के बिना नहीं रह सकता है, अगर नदी सूख गई है तो बगुले को परेशानी होगी, तो ऐसे कौन से और जानवर हैं जिन्हें पानी के बिना परेशानी होगी?
बहुत अच्छा सवाल किया। इसमें हम ये भी देख सकते हैं कि पानी में रहने वाले अब जानवर कौन कौन से, हमें इसकी एक फ़हरिस्त बनानी चाहिए, सोचना चाहिए।
जी।
तो पानी के सबसे अहम पानी के लिए क्या चीज़, मछ मछली।
मछली।
मछली एक ऐसी चीज़ है कि अगर आप कछुआ तो कुछ देर रह लेगा जो है, बगुला भी कुछ देर रह लेगा कुछ, लेकिन मछली को निकालिए तो पानी के बगैर रह ही नहीं सकती।
हम्म। हम्म। जी।
पानी से निकालोगे तो मर जाएगी, क्या है बच्चों के लिए हाथ लगाओगे तो मर जाएगी, और पानी निकालोगे तो मर जाएगी।
जी। मर जाएगी।
तो इसी तरह उसमें देखिए बहुत सारे, एक जिसको हम जोंक कहते हैं वो भी पानी में रहती है।
हम्म।
जब बहुत सारे क्या अगर भैंस वैंस नहाती है कुछ तो उनके जिस्म में वो जोंक चिपक जाती है, पानी में ही रहती है और कहीं नहीं रह सकती।
अच्छा।
इसी तरह एक मुर्गाबी है, यानी वो मुर्ग के ऐसा मुर्ग जो पानी में, दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है ये, मुर्ग और आब।
हम्म।
आप कहते हैं पानी को मुर्ग, यानी वो मुर्ग जो पानी में रहना है तो उसको हम मुर्गाबी कहते हैं।
अच्छा।
तालाब के किनारे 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 जहाँ बसवारी भी होती है और जब तो वहाँ अगर अब जो गाँव के में ये मंज़र ज़्यादा देखने को मिलता है, बहुत छोटी छोटी मुर्गी जैसे जो है वो निकलते हैं, वहाँ घूमते रहते हैं, फिर पानी में चले जाते हैं, वहाँ से ग़िज़ा हासिल करते हैं। तो इस तरह पानी में इस तरह देखें हम तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं, एक एक सांप भी होता है जिसको हम कहते हैं पानी वाला सांप, पनियावा सांप जिसको बोलते हैं देहातों में, गाँव में, तो वो वो भी उसी पानी में, अगर पानी में निकाल दो तो वो फिर पानी में ही चला जाएगा।
जी। जी। हम्म।
तो वो तो तो इस तरह तो पानी में रहने वाले, दूसरे की हवा में उड़ने वाले कौन कौन, जो परिंदे हैं वो हवा में उड़ते हैं, जो चरिंद है ज़मीन पर चलने वाले।
पानी में चल जाता हम्म।
तो इस तरह हम बच्चों से एक ये मश्क करा सकते हैं कि हमारे पास जब पानी में रहने वाले जानवरों की एक फ़हरिस्त बनाइए, हवा में उड़ने वाले परिंदों की एक फ़हरिस्त बनाइए, और दूसरी ये कि जो चरने वाले पर चरिंद हैं, यानी जिनको जैसे गाय है, भैंस है, बकरी है वगैरह वगैरह, तो ये सब यहाँ ये सब जो चरने वाले।
हम्म। हम्म। कछुआ है। हम्म।
अच्छा, अब ये भी सवाल किया जा सकता है, क्या हवा में सिर्फ परिंदे ही उड़ते हैं?
हाँ हाँ।
क्या सिर्फ चिड़िया उड़ती है हवा में या और भी कुछ उड़ते हैं, बगुले उड़ते हैं, मुर्गा कौन से? तो हवा में तो हम पतंग भी उड़ाते हैं जो है।
हाँ।
और दूसरी चीज़ ये कौन कौन सी चीज़ उड़ते हैं, तो मालूम है कि हवाई जहाज़ भी उड़ता है, राकेट भी उड़ता है हवा में, है हेलीकॉप्टर भी उड़ता है।
बिल्कुल।
तो इस तरह से हम देखें तो बच्चों के जहन को थोड़ा खोलने के लिए, ज़ोर देने के लिए उनको एक सबक के ज़रिए हम बहुत सारी एक्सरसाइज करा सकते हैं और अपने इर्द गिर्द के माहौल को उनसे जोड़ सकते हैं, उनकी वोकेबलरी को भी बढ़ा सकते हैं और सोचने के अमल को भी बढ़ा सकते हैं और उनके ज़बान का शोर भी पैदा कर सकते हैं कि ज़ख़ीरे अल्फाज में किस तरह इजाफ़ा किया जाए।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो इस तरह जितने सवालात देखिए, पांच सवालात हैं, वह सवाल का जवाब आपके जहन में कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। इन सवालों का जवाब आप ज़बानी भी दीजिए और कोशिश कीजिए कि उनको लिख कर भी दें, इसलिए कि लिखने के अमल से ही ज़बान की महारतें ज़्यादा तेज़ी से फ़रोग़ पाती हैं और जो उसका कर्सिव राइटिंग का भी शोर पैदा होता है कि यानी खुशख़त हम लिखते हैं और अच्छा लिखते हैं। इसी तरह खाली जगहों को सही लफ्ज़ों से पुर कीजिए, जहाँ पर पाँच छः जुमले हैं अलग है और उनमें से एक एक लफ्ज़ निकाल दिया गया है, तो उन लफ्ज़ों को मैं जो या नहीं है उन लफ्ज़ों को सबक से तलाश करना है और जहाँ पर उनको खाली जगहों भरना है और जुमले मुकम्मल करने हैं। अचानक उनकी अचानक उनको उनके ज़माने को उनकी दोस्ती को अचानक उनकी दोस्ती को ज़माने की नज़र लग गई। अब नज़र लगना देखिए ये मुहावरा है, मुहावरा भी हमें बच्चों को समझना चाहिए। यहाँ पर इस सतह पर पाँचवीं की जमात के बच्चे हैं कि मुहावरा किसे कहते हैं। मुहावरा आम तौर पर उस लफ्ज़ों के ऐसे मजमूए को कहते हैं जो अपने असल मानों में इस्तेमाल ना होकर दूसरे मानों में इस्तेमाल किए जाए, उनके लिए मखसूस माने में इस्तेमाल किए जाने लगे, उन्हें हम मुहावरा कहते हैं। मिसाल के तौर पर आपने सुना होगा कि नौ दो ग्यारह होना, क्या मतलब है इसका?
जी। यानी भाग जाना।
भाग जाना। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना। लेकिन ये मुहावरा हो गया, यानी रियाजी का एक अमल है कि अगर नौ में हम दो जोड़ेंगे तो ग्यारह होगा, लेकिन आठ तीन भी ग्यारह है, छः पाँच भी ग्यारह है, सात चार भी ग्यारह है, लेकिन इनमें से कोई मुहावरा नहीं बन सकता।
हम्म। जी।
मुहावरा जो बना है वो नौ दो ग्यारह होना बना है।
नौ दो ग्यारह।
तो नौ दो ग्यारह अपने एक मखसूस माने में यहाँ इस्तेमाल हुआ तो इसको हम मुहावरा कहते हैं। हम सात चार ग्यारह होने को मुहावरा नहीं कह सकते, छः पाँच ग्यारह होने को मुहावरा नहीं कह सकते। तो मुहावरे का मतलब यह है कि अल्फाज के वो मजमूए जो किसी मखसूस माने में अपने मजाजी मानों में इस्तेमाल, हकीकी मानों से अलग होकर मजाजी मानों में इस्तेमाल करने लगे। अभी इसमें और मुहावरे आए, आगे उनकी बात होगी। कछुआ भी उनकी जुदाई के ख़याल से रो पड़ा, यहाँ ख़याल बनना है। मेरे भी गुज़र बसर पानी के बगैर नामुमकिन है, यहाँ पानी भरना है। ये कैसे मुमकिन है तुम मेरे लिए कोई तदबीर सोचो और मैं उस पर अमल ना करूँ। एक ही जुमले में दो लफ्ज़ भरने हैं। कछुए ने उसे दरमियान में अपने दांतों से पकड़ लिया। जैसे ही उसने मुँह खोला नीचे की तरफ आ रहा। इन लफ्ज़ों से जुमले बनाइए। अब यह कि पांच जुमले, पांच लफ्ज़ यहाँ दे दिए गए हैं और इनसे आपको जुमले बनाने हैं। पांच अल्फाज कौन है? तालाब, ग़िज़ा, जुदाई, मुहाल और दोस्ती। आसान अल्फाज हैं। आप कोशिश तो ये करेंगे जो सबक में जो आप जुमले दिए हो उनसे के से अलग हट कर बनाएं, ताकि आपको लफ्ज़ों का सही शऊर पैदा हो जाए, उनके इस्तेमाल का सही तरीक़ा आ जाए। इन जुमलों पर गौर कीजिए। देखिए इसमें यह कि अचानक उनकी दोस्ती को ज़माने की नज़र लग गई, मैं तो जीते जी मर जाऊंगा, हमारा दिल भी तुम्हारी जुदाई के ख़याल तक बैठा जा रहा है। अब दिल बैठना, ज़माने की नज़र लगना, जीते जी मरना या और भी इस तरह के मुहावरे, ये सारे मुहावरे हैं। इन मुहावरों को हमें सबक से तलाश करके एक अलग उनकी फ़हरिस्त बना लें तो बेहतर है। उन मुहावरों का मतलब भी हम लिखें क्या है और उनको जुमलों में इस्तेमाल करें। इस तरह हमारे जो है ज़बान की महारत भी फ़रोग़ पाएगी और हमारे वोकाबुलरी यानी ज़ख़ीरे अल्फाज में भी इजाफ़ा होगा।
जी।
इसी तरह देखिए कि ऊपर के जुमले में मुहावरों का बच्चा उसी सिलसिले से है ये इसको नीचे दिए मुहावरों का सही मतलब सामने बने हुए खानों से चुन कर लिखिए। अब वहाँ तीन मुहावरे जो सबक में इस्तेमाल हुई है उनके अलावा जो तीन मुहावरे और यहाँ दिए हुए हैं कि हुक्म अक्सर हुक्म आँखों पर होना, यानी आपका हुक्म सर आँखों पर होना, ये आमतौर पर हम बोलते हैं, यानी आपके बात आपका फ़ैसला हम खुशी खुशी मान लेना।
जी।
या तो एक मुहावरे के तीन मतलब दिए हुए हैं बाईं तरफ, तो उनमें से एक दुरुस्त है, उस मुहावरे को पढ़िए और उसके मानी पर गौर कीजिए और उसको नीचे लिखिए। इस तरह से ये हम कर सकते हैं इस एक्सरसाइज को। इसी तरह देखिए नीचे दी गई तस्वीरों को गौर से देखिए। एक मेज़ है, मेज़ के ऊपर एक बिल्ली है, उसी के नीचे मेज़ के नीचे बिल्ली है। और इसी तरह देखिए एक बंदर बाएं हाथ के ऊपर एक दरख्त से उल्टा लटका हुआ है और वही बंदर नीचे जो है सीधा लटका हुआ है। यानी यहाँ पे हम क्या नतीजा हम निकालते हैं कि ऊपर नीचे उल्टा सीधा, यानी ये दो जो अल्फाज है आपस में विलोम शब्द जिसको कहते हैं, हम मुतज़ाद लफ्ज़ कहते हैं। यानी ये एक लफ्ज़ दूसरे लफ्ज़ के मुखालिफ माने दे, उल्टा माने दे, जिसको हम अंग्रेज़ी में सिनोनिम्स कहते हैं, एंटोनिम्स, एंटोनिम्स कहते हैं।
जी।
तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये यहाँ विलोम शब्द दिए हुए यानी मुतज़ाद लफ्ज़ दिए, बहुत सारे मुतज़ाद अल्फाज आपको दे दिए गए हैं, अल्फाज दिए गए हैं। अब उनके आप मुतज़ाद लफ्ज़ लिखिए, जैसे मुहाल दिया हुआ तो मुहाल का मतलब मुश्किल है तो आप आसान लिखिए, जवाब है तो उसका सवाल होगा, गमगीन है तो यहाँ खुशी खुश लिखिए, नेक बख्त है तो बदबख्त लिखिए, खुश्क है तो नम लिखिए, भलाई है बुराई, दोस्त दुश्मन, मौत ज़िंदगी।
हुँ।
इस तरह जो है हम जैसे गौर जैसे जैसे गौर करते जाएंगे हमारे जहन में और भी अल्फाज आते जाएंगे और हम उनके भी मुतज़ाद और मुतरादिफ़ात सोचते रहेंगे।
जी, तो ऐसी बहुत सारी मश्क़ें हैं जो बच्चों की किताब में हैं।
हाँ तो हाँ बस इनमें दो मश्क़ें और भी कि पानी इन जुमलों को दुरुस्त करके ख़ाली जगहों में लिखिए।
जी।
कुछ जुमले जो है ले लिए गए हैं लेकिन जुमलों में लफ्ज़ों की तरतीब बदल दी गई है। आप जुमलों की सही साथ जैसे पानी आईने की तरह था साफ़ और शफ़ाफ़ एक तालाब का, अब इसको हम सही तरीके से लिखें, एक तालाब का पानी आईने की तरह साफ़ और शफ़ाफ़ था। इसी तरह इसमें चार जुमले और भी हैं। और नीचे दिए खानों में वाहिद के जमा और जमा के वाहिद लिखिए, यानी एक लफ्ज़ दे दिया मंज़र तो मनाजिर लिखना है, ख़यालात है तो ख़याल लिखना है, नुकसान है तो नुकसानात लिखना है, मुश्किलात दिया हुआ मुश्किल लिखना है। तो यहाँ बहुत सारे अल्फाज आपको देने के, यानी यहाँ मुतज़ाद भी दे दिया गया है और दूसरे वाहिद जमा भी दे दिया। यानी एक ही सबक से हम बहुत सारी लसानी महारतों को फ़रोग़ दे सकते हैं। सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखने को हम एक साथ इसमें सबक को बार बार इसको अमल करें, पढ़ें और जो भी इसके मश्क़ें दी हुई हैं उनको हम करते रहें तो हम हमें उम्मीद है कि आप इस सबक के ज़रिए लिसानी महारतों को आसानी से फ़रोग़ दे सकते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल सर, आपने एकदम सही कहा। जब बच्चे इसे दोबारा पढ़ेंगे घर में तसल्ली से, क्योंकि छुट्टियां हो गई हैं, और मश्क दोबारा करेंगे तो उन्हें बहुत ही बेहतर समझ आएगा और जो उर्दू भाषा है वो भी अ, उससे भी उन्हें अच्छी मदद मिलेगी। सर बेहद शुक्रिया आज आप हमारे साथ जुड़े और बहुत अच्छा लगा जिस तरह आपने इस पूरी कहानी को हमारे सभी दर्शकों तक पहुंचाया। बेहद शुक्रिया।
ठीक है, शुक्रिया बच्चों, आपका भी शुक्रिया।
शुक्रिया सभी दर्शकों का भी हमारे साथ जुड़ने के लिए। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये पूरा कार्यक्रम पसंद आया होगा। किसी भी कारणवश नहीं देखा है आपने तो आप NCERT OFFICIAL पर हम दोबारा देख सकते हैं। थोड़ी देर में हम लेकर आएंगे आप सभी के लिए अगला कार्यक्रम जो कि होगा हिंदी का कार्यक्रम। अ, कक्षा छः के सभी छात्र हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पढ़ सकते हैं बचपन। बचपन अ, कृष्णा सोबती संस्मरण है। आप इसे ज़रूर देखिएगा। कोई सवाल हो तो हम तक ज़रूर पहुंचाइएगा। और इसी के साथ उर्दू का ये उन्वान जो हमने पढ़ा यहाँ पर नादान कछुआ, हम यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद, अपना ध्यान रखिएगा और उम्मीद करते हैं आपका दिन अच्छा जाए। मैं हूं तन्वी खुराना, आप सभी से मांगूंगी इजाज़त। नमस्कार, आदाब।